भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला जानने से पहले आपको बता दें कि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान का एक मजेदार वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में बाबर को एक गेंद मिलने के बाद अपनी क्रीज छोड़ते हुए देखा जा सकता है। विकेटकीपर रिजवान गेंद कलेक्ट करने के बाद गेंद स्टंप पर फेंकते हैं और लेग अंपायर से रन आउट की अपील करते हैं। बाबर को अपने बल्ले के साथ विकेटकीपर रिजवान को मारने के लिए दौड़ते हुए देखा जा सकता है। जैसे ही रिजवान खुद को बचाने के लिए स्टंप के पीछे भागते हैं, बाबर भी उनका पीछा करते हैं। इस मजेदार वीडियो को देखकर फैंस काफी खुश हैं। यह वीडियो पाकिस्तान के किसी इंटर स्क्वाड मैच के दौरान का है। एक तरह से यह वार्म अप या यूं कहें प्रैक्टिस मैच था। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला भारत ने चौवालीस रन से जीत लिया है। इस जीत के साथ ही टीम इंडिया ने पांच मैच की सीरीज में दो माइनस शून्य की बढ़त बना ली है। तिरुवनंतपुरम में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था और पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने चार विकेट खोकर दो सौ पैंतीस रन बनाए। इसके जवाब में ऑस्ट्रेलियाई टीम एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी और मैच हार गई। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को दूसरे टी बीस में चौवालीस रन से हराकर पांच मैच की टी बीस सीरीज में दो माइनस शून्य की बढ़त बना ली है। इस मैच में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए चार विकेट पर दो सौ पैंतीस रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। भारत के लिए तीन बल्लेबाजों ने अर्धशतक लगाए। यशस्वी जायसवाल ने तिरपन, ऋतुराज गायकवाड़ ने अट्ठावन और ईशान किशन ने बावन रन की पारी खेली। अंत में रिंकू सिंह ने नौ गेंद में इकतीस रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया के लिए नाथन एलिस ने तीन विकेट लिए। मार्कस स्टोइनिस को एक विकेट मिला। दूसरी पारी में ऑस्ट्रेलिया ने अच्छी शुरुआत की और दूसरे ओवर में टीम का स्कोर तीस रन पहुंच गया। हालांकि शॉट उन्नीस रन बनाकर आउट हुए और कंगारू टीम पटरी से उतर गई। इंग्लिस दो रन और मैक्सवेल बारह रन बनाकर आउट हुए। स्मिथ भी उन्नीस रन बनाकर आउट हो गए। स्टोइनिस और डेविड ने अर्धशतकीय साझेदारी कर टीम की वापसी कराई, लेकिन डेविड के आउट होने के बाद भारत की जीत लगभग तय हो गई। डेविड ने सैंतीस और स्टोइनिस ने पैंतालीस रन बनाए। अंत में मैथ्यू वेड ने नाबाद बयालीस रन बनाए, लेकिन ऑस्ट्रेलियाई टीम नौ विकेट खोकर एक सौ इक्यानवे रन ही बना सकी। भारत के लिए प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई ने तीन तीन विकेट लिए। अर्शदीप सिंह, अक्षर पटेल और मुकेश कुमार को एक एक विकेट मिला। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी सभी वीडियो आपको समय समय मिलती रहे।